हाय गाइस, सिनेमेटिक रिएक्शंस के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम the meg movie की स्टोरी के बारे में बात करेंगे। इसे डायरेक्ट किया है जॉन टर्टल टोब ने और इसमें लीड में है Jason Statham, Li Bingbing, Ruby Rose, Cliff Curtis जैसे स्टार्स। तो चलिए शुरू करते हैं मूवी की स्टोरी को। मूवी की शुरुआत में हमें जोनस टेलर नाम का एक शख्स दिखाया जाता है, जो कि एक रेस्क्यू टीम का लीडर है। यहाँ जोनस समंदर के अंदर एक सबमरीन से कुछ लोगों की जान बचा रहा है। जोनस की टीम उन आदमियों को बचाई रही होती है, लेकिन तभी एक बड़ी सी चीज उस सबमरीन से टकरा जाती है। अब जोनस यहाँ कुछ और समय रुकेगा तो उसके साथ साथ सभी लोगों की जान चली जाएगी, इसलिए वो कुछ मेंबर्स को नीचे छोड़ के जितने हो सके उतने लोगों को बचा के उस सबमरीन से चला जाता है। वो ऐसा नहीं करना चाहता था, बट उसे दूसरों की जान बचाने के लिए ऐसा करना पड़ा और अब देखते ही देखते वो सबमरीन ब्लास्ट हो जाती है। अब अगले सीन में हमें एक रिसर्च सेंटर को दिखाया जाता है, जो कि समंदर के अंदर किसी चीज की खोज कर रहे थे। अब इस रिसर्च सेंटर का ओनर इस रिसर्च टीम के लीडर और उसकी लड़की सुइन से मिलता है। अब लीडर उस ओनर को समंदर के अंदर लेके जाता है और यहाँ का नज़ारा देखकर उस ओनर को काफी अच्छा लगता है। अब वो लीडर ओनर को अपनी टीम से मिलवाता है और कहता है कि पूरी दुनिया को अभी तक लगता है कि समंदर का सबसे गहरा पॉइंट मरियाना trench है, लेकिन ऐसा नहीं है। मरियाना trench की सतह पर एक लेयर है, तो सोचो कि उस लेयर के नीचे क्या होगा। मे बी एक नई दुनिया भी हो सकती है। अब इस बात का पता लगाने के लिए उन्होंने समंदर के अंदर एक ग्लाइडर भेजा था, जिसके अंदर तीन लोग थे। ये तीनों मरियाना trench तक पहुंच जाते हैं। इस ग्लाइडर को एक लड़की चला रही थी। अब यह उसका साथी उसे कहता है कि अब वक्त आ गया है मरियाना trench के अंदर जाने का। अब वो लड़की धीरे-धीरे उस ग्लाइडर को मरियाना trench के नीचे लेके चली जाती है। ये लोग जैसे ही इस लेयर को क्रॉस करते हैं, वहां का नज़ारा देखकर सभी लोग हैरान हो जाते हैं। उस लेयर के नीचे सच में एक अलग ही दुनिया थी। यहाँ बहुत सारी मछलियाँ और अजीबोगरीब क्रिएचर्स थे। ये लोग काफी खुश थे क्योंकि ये पहले इंसान थे जिन्होंने मरियाना trench से भी गहरी जगह ढूंढ निकाली थी। बट इनकी खुशी ज्यादा देर तक टिक नहीं पाती और एक बड़ी सी चीज इनके ग्लाइडर को आके टकरा जाती है। ये लड़की अपने रिसर्च सेंटर पर कांटेक्ट करने की कोशिश करती है, बट उसका कांटेक्ट भी टूट जाता है। इनकी सिचुएशन को देखकर इस सेंटर का ओनर कहता है कि हमें कैसे भी करके इनको बचाना है और इसके लिए हमें किसी को तो नीचे भेजना होगा। यहाँ वो कहता है कि आज तक हमारी टीम में से सिर्फ जोनस ही वहां तक जा सका है, तो वो उसे बुलाने को कहता है, लेकिन इन्हीं की टीम में का एक मेंबर कहता है कि नहीं, हम जोनस पर भरोसा नहीं कर सकते। लास्ट टाइम भी उसने कुछ लोगों को मरने के लिए छोड़ दिया था। लेकिन तभी इनका लीडर कहता है कि हमारी मदद जोनस के अलावा और कोई नहीं कर सकता। अब हम जोनस को देख सकते हैं जिसे उसकी नौकरी से निकाल दिया गया है और अब वो थाईलैंड में आराम कर रहा है।
अब इस रिसर्च टीम का ओनर और लीडर दोनों उसे लेने के लिए थाईलैंड चले जाते हैं और कहते हैं कि हमें तुम्हारी मदद की जरूरत है, लेकिन जोनस उन्हें मना कर देता है। वो ओनर कहता है कि तुम इंसानियत के लिए तो आ सकते हो। वहीं दूसरी तरफ इनकी कन्वर्सेशन को सुइन भी सुन रही थी। उसको जोनस के ऊपर जरा भी भरोसा नहीं था, तो वो खुद ही एक ग्लाइडर के साथ मरियाना trench की तरफ चली जाती है। अब इस रिसर्च टीम का लीडर जोनस को कैसे भी करके लेके आता है, लेकिन तभी उसे पता चलता है कि सुइन अकेले चली गई है समंदर के अंदर। तो अब फटाफट से जोनस को एक सबमरीन दी जाती है और जब वो उस सबमरीन के अंदर जाता है, वहाँ सुइन की बेटी थी। वो कहती है कि प्लीज मेरी मम को सेफली वापस लेके आना। तो जोनस उसे प्रॉमिस करता है और इस सबमरीन से बाहर जाने को कहता है। इसके बाद वो समंदर के अंदर जाता है। वहीं दूसरी तरफ सुइन उन तीनों लोगों के पास पहुंच चुकी थी, लेकिन तभी एक जाइंट ऑक्टोपस उसकी सबमरीन को निगलने लगता है। तभी अचानक से उस ऑक्टोपस ने सबमरीन को छोड़ दिया था। यहाँ सुइन को पता चलता है कि एक बहुत बड़ी विशालकाय शार्क उस ऑक्टोपस को खा जाती है। अब यहाँ पर जोनस भी आ जाता है और वो सुइन को कहता है कि तुम अपना ग्लाइडर लेके यहाँ से चले जाओ, क्योंकि अब ये डैमेज हो गया है। इसके बाद जोनस अपने ग्लाइडर की मदद से अपनी एक्स वाइफ और उसके टीम मेंबर्स को बचाने के लिए पहुंच जाता है। तभी वहां पर एक बड़ी सी शार्क आ जाती है और इनके ग्लाइडर को टक्कर मारने वाली होती है। जोनस सभी को अपने ग्लाइडर में ले लेता है, लेकिन एक मेंबर नहीं आता और कहता है कि मैं तो नहीं आ सकता, लेकिन तुम्हें बचा सकता हूँ। वो खुद को ग्लाइडर के अंदर बंद कर लेता है। तभी वो बड़ी सी शार्क उस ग्लाइडर को खा जाती है और वो मेंबर मारा जाता है। इस बात से सभी लोग काफी अपसेट थे क्योंकि वो उसे बचा नहीं पाए और अब ये तीनों सेफली रिसर्च सेंटर तक पहुंच जाते हैं। अब ये इस शार्क पर रिसर्च करते हैं जिसका नाम मेगलोडॉन है और ये काफी सालों पहले एक्सटिंक्ट हो गई है, लेकिन इनमें से कुछ मरियाना trench के नीचे रह गई थी। मेगलोडॉन इतनी बड़ी होती है कि ये एक बार में तीन शार्क्स को खा सकती है। अब ये लोग सोचते हैं कि इस पर रिसर्च भी करना काफी ज्यादा मुश्किल है क्योंकि ये बहुत खतरनाक है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि सुइन की लड़की खेलते खेलते नीचे की तरफ जाती है, जहाँ से समंदर साफ साफ दिख रहा था। वो वहां पर खड़ी होती है, लेकिन तभी एक बड़ी सी मेग शार्क आ जाती है और उसे खाने की कोशिश करती है। उसके दांतों के निशान वहां के ग्लास पे छप जाते हैं। सभी लोग उस लड़की की आवाज सुन के नीचे आते हैं। तभी यहाँ पर एक छोटी शार्क आती है। सभी को लगता है कि ये इस शार्क को देखकर डर गई है, लेकिन तभी यहाँ वो मेग आती है और उस छोटी शार्क को खा जाती है। दोस्तों, अब मरियाना trench के नीचे का लेयर खुल गया था और ये मेग सभी इंसानों के लिए खतरा बन गई थी। अब इन लोगों को एक खबर मिलती है कि यहाँ से थोड़ी ही दूर एक बोट पर अटैक हुआ है। ये सुनकर ये सभी लोग उस जगह पर जाने के लिए निकल जाते हैं। यहाँ पर जाकर ये देखते हैं कि इस मेग ने एक नहीं बल्कि तीन बोट्स पर हमला किया है। रिसर्च टीम का लीडर कहता है कि हमें जल्द ही कुछ करना होगा, वरना ये मेग हमें भी मार देगी। अब ये लोग एक प्लान बनाते हैं कि हम इस मेग को बेहोश करके इसे एक केज में बंदी बना लेंगे, लेकिन जोनस कहता है कि ये इतनी बड़ी है कि ये किसी के भी काबू नहीं आएगी, तो क्यों ना हम उस पर एक ट्रैकर लगा देते हैं। ये सुनकर सब लोग कहते हैं कि ट्रैकर लगाने के लिए हमें उसके करीब जाना होगा और ये काम करेगा कौन।
अब ये काम करने के लिए जोनस तैयार हो जाता है। यहाँ उसे एक गन दी जाती है जिससे उसे ये ट्रैकर मैग पर लगाना था। अब इन्हें मैग दिखाई देती है और जोनस उसके करीब जाने ही वाला होता है, तभी मैग गायब हो जाती है। अब जोनस यहाँ वहाँ देखता है तो उसे मैग के फिन दिखाई देते हैं। अब वो उस गन को शूट करता है और उस ट्रैकर को सक्सेसफुली लगा देता है। अब जोनस को वापस लेने के लिए उसकी रस्सी खींची जाती है, जिससे थोड़ा वाइब्रेशन होता है और ये सुनकर मैग जोनस के पीछे पड़ जाती है। यहाँ मैग उसे अपने जबड़े में दबोचने ही वाली होती है, तभी सभी मेंबर जोनस को ऊपर खींच लेते हैं। सभी लोग सोचते हैं कि हमें जल्द से जल्द इस मैग को बेहोश करना होगा, वरना ये बहुत ही तबाही मचा देगी। अब ये लोग सुइन को एक बहुत ही मजबूत शीशे के बॉक्स में लॉक कर देते हैं और उसे एक मजबूत केबल के सहारे नीचे समंदर में भेजते हैं। अब सुइन समंदर के अंदर जाती है और उसके हाथ में एक पॉइजनस गन भी थी, जिसके मदद से उसे मैग को बेहोश करना था। यहाँ मैग आ जाती है और सुइन पर हमला करने लगती है, लेकिन ग्लास काफी मजबूत होने की वजह से वो उस मैग से नहीं टूटता, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो केबल टूट जाती है। मैग उस ग्लास के बॉक्स को अपने मुंह में दबोच लेती है और ये देखकर जोनस सुइन को बचाने के लिए कूद जाता है। बाकी के टीम मेंबर्स मांस के टुकड़े पानी में फेंक रहे थे ताकि वो मैग उनकी तरफ अट्रैक्ट हो। जैसे ही वो मैग उन टुकड़ों की तरफ जाती है, इस बात का फायदा उठाकर जोनस सुइन को उस बॉक्स से बाहर निकलकर पानी के ऊपर आ जाता है। बट मैग उन्हें देख लेती है और उन पर अटैक करने लगती है। बट लकीली उस वायर से मैग अटक जाती है और यह सुइन उस गन को मैग के ऊपर मार देती है, जिससे उस गन का जहर मैग के अंदर फैल जाता है और वो मर जाती है। और अब जोनस और सुइन को भी पानी से निकाल लिया जाता है। अब मैग को भी ऊपर खींचा जाता है। सभी लोग काफी खुश थे कि इन्होंने उस मैग को मार दिया। उन्हें लग रहा था कि इन्हें नुकसान पहुंचाने वाला कोई नहीं बचा। अब इनमें से एक आदमी पानी में कूद के खुद की फोटो खिंचवा रहा था, तभी एक बड़ी सी मैग उसे खा जाती है और उस मरी हुई मैग को भी अपने मुंह में दबा देती है। इसके वजह से इनकी बोट उल्टी हो जाती है और सभी लोग पानी में गिर जाते हैं। यहाँ वो मैग वापस आती है और एक टीम मेंबर को खा जाती है। बाकी के मेंबर्स अपनी जान बचाने के लिए दो रेस्क्यू बोट से वहां से भाग जाते हैं, लेकिन मैग भी उनके पीछे ही थी। तभी इस टीम का ओनर कुछ हेलीकॉप्टर्स को बुलाता है और वो हेलीकॉप्टर से उस मैग पर फायरिंग करके उसे वहां से भगा देते हैं। बट इसी बीच सुइन के पिताजी काफी ज्यादा जख्मी हो जाते हैं और इसी वजह से वो मर जाते हैं। उनकी डेथ से सुइन काफी ज्यादा रोने लगती है, लेकिन तभी जोनस उसे शांत करता है और कहता है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। अब ये लोग रिसर्च सेंटर वापस आ जाते हैं। तभी यहाँ का ओनर उन्हें कहता है कि मैंने चाइनीज आर्मी को इस मैग के बारे में बता दिया है, जो किसी भी समय यहाँ पर आ जाएगी, उस मैग को मार देगी और तुम सभी को सेफली यहाँ से लेके चली जाएगी। वो कहता है कि मैं इस रिसर्च सेंटर को भी बंद कर दूंगा और इसके बाद वो एक हेलीकॉप्टर में बैठकर वहां से चला जाता है। लेकिन तभी हमें पता चलता है कि उसने चाइनीज आर्मी के बारे में झूठ बोला था और वो खुद मैग से मुकाबला करने चला गया है। उस मैग को मारने के लिए उसने बहुत सारे एक्सप्लोसिव मंगाए हुए थे। इन एक्सप्लोसिव से वो उस मैग को मार देते हैं।
उस मैग के बड़े बड़े टुकड़े इधर उधर फैल जाते हैं। उस ओनर को लगता है कि उसने मैग को मार दिया है, इसलिए वो बाकी के मेंबर्स को कहता है कि जाके देखो कि वो मैगी है ना। पास जाने पर इन्हें पता चलता है कि ये मैग नहीं बल्कि बहुत बड़ी वेल है। ये देखकर सभी लोग बोट से भागने लगते हैं। तभी वो ओनर उस बोट से नीचे गिर जाता है। यहाँ वो मैग भी मौजूद थी। अपनी जान बचाने के लिए वो ओनर उस मरी हुई वेल के पास जाता है, लेकिन तभी वो मैग उस ओनर को खा जाती है। अब दूसरी तरफ रिसर्च टीम को पता चलता है कि वो ओनर झूठ बोल रहा था, हमारी मदद कोई भी करने वाला नहीं है। यहाँ जोनस कहता है कि अब हमें ही उस मैग से लड़ना होगा। अब वो लोग एक मैप पर देखते हैं कि एक बीच पर बहुत सारे लोग मौज मस्ती कर रहे हैं और उनके ट्रैकर से उन्हें पता चलता है कि वो मैग भी उसी बीच पर जा रही है। वो लोग कहते हैं कि इतने सारे लोग देखकर मैग उन पर अटैक जरूर करेगी, तो वो लोग फटाफट से उस मैग की तरफ जाने लगते हैं, लेकिन उनसे पहले ही मैग उस बीच पर पहुंच चुकी थी और समंदर में इतने सारे लोगों को देखकर वो उन पर अटैक कर देती है और उन्हें खाने लगती है। तभी जोनस अपनी टीम को लेकर वहां पर चला जाता है। यहाँ वो पानी में एक ऐसी चीज भेजते हैं जिसमें से वेल मछली की आवाज आती है और ये आवाज सुनकर मैग को लगता है कि कोई वेल आसपास है और वो इन इंसानों को छोड़कर उस आवाज की तरफ चली जाती है। अब जोनस और सुइन दोनों मैग का इंतजार कर रहे थे कि कब वो यहाँ आएगी। यहाँ मैग उनकी तरफ आती है तो वो अपने ग्लाइडर्स को बोट से दूर लेके चले जाते हैं। उनके ग्लाइडर्स में एक रॉकेट ग्रेनेड था, उससे वो उस मैग को मारने वाले थे। अब हम यहाँ देख सकते हैं कि मैग भी उनके पीछे पीछे आ रही है और वो उनके ग्लाइडर से टकरा जाती है, जिसकी वजह से जोनस के ग्लाइडर का रॉकेट लॉन्चर खराब हो जाता है। वो मैग उसके ग्लाइडर पर बार बार हमला कर रही थी। इस मैग से अपना पीछा छुड़वाने के लिए जोनस अपना दिमाग लगाता है। वो अपने ग्लाइडर को मैगी के पास लेके जाता है और उसे टेढ़ा कर देता है। फिर उस ग्लाइडर के नुकीले फिन से मैगी के पेट को चीर देता है। अब मैग के पेट में से काफी ज्यादा खून निकल रहा था, फिर भी वो जिंदा थी और वो जोनस के पीछे पड़ जाती है। वो जोनस के ग्लाइडर को डैमेज कर देती है। तभी यहाँ पर जोनस को बचाने के लिए सुइन आ जाती है। जोनस अपने ग्लाइडर से बाहर निकल जाता है और उसकी नुकीली चीज से मैग की आंख को फोड़ देता है। आंख फूटने की वजह से मैग काफी ज्यादा तड़पती है और उसकी बॉडी से काफी ज्यादा खून निकल जाता है। उसके खून से काफी ज्यादा शार्क्स उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाती है और उसे खाने लगती है। इस वजह से वो मैग मारी जाती है। अब यह सुइन अपने ग्लाइडर की मदद से जोनस को पानी के बाहर लेके आती है। यह सुइन की बेटी भी थी और ये तीनों काफी खुश थे। ये सभी लोग काफी खुश थे कि इन्होंने मैग को मार दिया है और इसी के साथ ये मूवी यहाँ पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, ये थी the Meg movie. आशा करता हूँ कि आपको ये मूवी और हमारी वीडियो पसंद आई हो। आपको ये मूवी कैसी लगी आप हमें कमेंट कर कर बताइए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आप सभी से आपके अपने चैनल पर किसी और वीडियो में। Till then take care.
ये तो एक शार्क है।
ये मेगलोडॉन है।